सेना के वीर जवान राकेश पटेल के परिवार वालों का छलका दर्द, अंतिम संस्कार में नहीं दिया गया गॉड ऑफ ऑनर। नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the Khabardar news. REWA जिले के TYONTHR ब्लॉक के टड़हर छदहना निवासी राकेश सिंह की बीते दिनों लखनऊ में इलाज के दौरान मृत्यु हो गई थी। वो सेना में नायब सूबेदार के पद पर पदस्थ थे, जिनका अंतिम संस्कार गृह ग्राम में ही किया गया। लेकिन गाँव की जिस सड़क के लिए वीर जवान ने छुट्टी के दौरान संघर्ष किया था,कई बार कलेक्टर को भी ज्ञापन दिया गया था, वीर जवान की अंतिम यात्रा के दौरान वही मार्ग चलने लायक भी नहीं था, जिसे गांव वालों ने किसी कदर चलने लायक बनाया। गांव की इस दुर्दशा पर वीर जवान के परिजनों का दर्द छलक उठा। हमारे संवाददाता से बात करते हुए राकेश सिंह के परिजनों ने कहा कि हम लोग रात भर फावड़े से रास्ता बनाते रहे, तब जाकर वीर सपूत की अंतिम यात्रा हेतु मार्ग बन पाया। यहाँ तक कि अंत्येष्टि में शासन प्रशासन के कोई वरिष्ठ अधिकारी नहीं पहुँचे और न ही गॉड ऑफ ऑनर दिया गया, न ही किसी भी प्रकार की सरकारी सहायता मिली। केवल दो सेना के जवान भेजे गए थे। इस अवसर पर समाज सेवी कमांडो अरुण गौतम ने स्थितियों पर असंतोष जताया। अधिक जानकारी के लिए आइए देखते हैं हमारे रिपोर्टर ईसू केसरबानी की ये रिपोर्ट। बने रहिए द ख़बरदार न्यूज़ के साथ।
अपने TYONTHR क्षेत्र के लाल और आपके पुत्र ये देश की सेवा में लगे हुए थे और शहीद होने की खबर क्षेत्र में आई, क्या कहना चाहेंगे इस विषय में?
हमारा पुत्र राकेश कुमार सिंह शहीद हुए और यहाँ पर गार्ड ऑफ ऑनर देने के लिए विभाग से कोई नहीं आया और न तो कोई मंत्री यहाँ आया और न ही कलेक्टर साहब आए और न सांसद महोदय आए और शासन प्रशासन के तरफ से हमें कोई मदद नहीं मिल पाई।
अभी आप क्या कहना चाहते हैं शासन प्रशासन?
शासन प्रशासन को हम ये कहना चाहते हैं कि हमको मदद मिलनी चाहिए, जबकि उदासीनता दिखाई दी शासन प्रशासन की तरफ से।
वहाँ से कितने लोग आए थे?
लखनऊ से आए थे, दो जवान आए थे।
गॉड ऑफ ऑनर मिला था?
गार्ड ऑफ ऑनर नहीं मिला और बोले थे कि इलाहाबाद से भेजेंगे, लेकिन इलाहाबाद से कोई आया नहीं।
TYONTHR क्षेत्र के लाल राकेश कुमार जो शहीद हो गए हैं, क्या कहना चाहेंगे इस विषय में?
देखिए, इनके शहीद का सूचना कल शाम को मुझे मिला था, तो मैंने प्रयागराज से आया और यहाँ पर देखा राकेश जी के पिता जी से मैं बातचीत भी किया और जो आपने बताया तो बड़ा तकलीफ महसूस हुआ। चूँकि एक फ़ौजी तैयार होने में बहुत समय लगता है और वो बड़े मेहनत से तैयार होता है और जब उसको अपमान इस तरह से सेना द्वारा अपमानित किया जाता है कि उसको गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया जाता और जो मंत्री मिनिस्टर हैं, जो सांसद हैं, अगर उनके पास इतना समय नहीं है कि कोई लाल यदि शहीद हुआ है उसके शहादत में जा कर के कम से कम उसके परिवार से मुलाकात करें, बातचीत करें। ठीक है, शासन प्रशासन की योजनाएं तो अलग है, यहाँ पर कलेक्टर महोदय तक नहीं आए। सबसे बड़ा दुखद इस बात का है, वो तो अभी देश के लिए जो करना था किए और अपना बलिदान तक दे दिए, परंतु हमको इस चीज़ का तकलीफ़ है और हमको नहीं, हमारे पूरे सैन्य परिवार, पूरा कमांडो सेना को तकलीफ़ है कि जिस तरह सेना ने अन्याय किया कि गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया, और इसके बाद जिस धरती के वो लाल हैं, जिस मिट्टी के लाल हैं, जिस तहसील के लाल हैं, उस तहसील का कोई भी मंत्री, मिनिस्टर, सांसद यहाँ पर नहीं आए, इंक्लूडिंग कलेक्टर महोदय तक नहीं आए। मुझे इस चीज़ का तकलीफ़ है और मैं इस आवाज़ को ऊपर लेवल तक पहुंचाऊंगा और जनता जनार्दन में आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूं कि ये जो सब दिखावा है, ये सब दिखावा बंद करें। अगर मंत्री मिनिस्टरों को इतना समय नहीं है कि एक फौजी के शहादत में अपना समय नहीं दे सकते, तो कृपा करके वो सिंपैथी ना दिखाएं, हमदर्दी ना दिखाएं। मैं यही कहना चाहता हूँ।
दो छोटे छोटे बच्चे भी हैं, क्या कहना चाहेंगे इसमें?
इनके जो छोटे छोटे बच्चे हैं, अभी जो भी इनका पेंशन का होगा उसके लिए, चूँकि सीडीए पेंशन इलाहाबाद में है, मैं अभी इनके परिजनों से सारा डिटेल लूँगा और वहाँ पर हम लोग सभी फौजी मिलकर के मदद करेंगे कि इनका पेंशन जल्दी शुरू हो। और बच्चा इनका एक बेंगलोर में पढ़ रहा है, बारह बारह वर्ष का है और एक दस वर्ष का है। तो अभी बच्चों का जो भी होगा अपने से जिस तरीके से हम लोग मदद कर पाएंगे, वो हर संभव मदद के लिए मैं इनके साथ हूँ। और मुख्यमंत्री महोदय से मेरा मांग ये रहेगा कि अगर अभी भी उनको मेरी आवाज़ आपके चैनल के माध्यम से सुनने को मिले तो ज़रूर मैं बार बार अनुरोध करूंगा कि इस
क्षेत्र के लाल ये देश की सेवा में लगे हुए थे और शहीद होने की खबर क्षेत्र में आई है, क्या कहना चाहेंगे?
ये जो खबर आई है हम सब के लिए, पूरे क्षेत्र के लिए बहुत ही गमगीन माहौल है। बट इस माहौल में शासन प्रशासन की हमें बिल्कुल भी मदद नहीं मिली। उनका पार्थिव शरीर लाने के लिए हम पूरे गांव वालों ने रात भर फावड़ा चला के रास्ता बनाया, तब जाके उनका पार्थिव शरीर आया। और यहाँ का शासन प्रशासन इतना सुस्त दिखा, किसी ने कोई खबर नहीं ली। यहाँ तक कि कलेक्टर महोदय भी नहीं आए, जबकि एक एक वीर शहीद होता है जब तो सबसे बड़ा काम होता है उसके शहादत में पहुँचे, उसको श्रद्धांजलि अर्पित करें। और ये मेरी मांग है मुख्यमंत्री से और कलेक्टर महोदय से, सबसे मांग है। सूर्य सांसद भी नहीं आए, यहाँ कोई भी मंत्री नहीं आया। कितनी शर्म की बात है, हमारा भाई शहीद हुए इस देश के लिए और यहाँ तक कोई भी शासन प्रशासन नहीं आया। हम सब ये मांग करते हैं कि ये उचित कार्रवाई इसकी की जाए जो भी है। और हमारे भैया जी जो थे, बड़े भैया, वो हमारे गांव के लिए कुछ ना कुछ करना चाहते थे, है ना। वो सड़क के लिए पिछले पाँच सालों से परेशान थे। पूरे कलेक्टर के पास भी फाइलें गई, सब कुछ किया, उनके सारी मेरे पास सब दस्तावेज रखे हैं, फोटो रखे हुए हैं साथ के, लेकिन आज तक कुछ कभी कुछ नहीं हुआ। मेरे पास सारी फाइलें रखी हुई हैं। मैं मांग करता हूँ कि कम से कम हमारे बड़े भाई की याद में अब तो अब तो ये सड़क बना दी जाए, सिर्फ उनकी याद में एक सड़क हमें दी जाए। देश के लिए शहीद हुए हैं हमारे।